जैसे कि फ्रेंड्स अभी के टाइम में ना लाइफ जो है बहुत ही ज़्यादा टफ हो गया है। जी हाँ, इजी बिल्कुल भी नहीं रहा। अगर खुद से बनाऊंगी ना इजी तभी वो इजी हो जाएगा इंशाअल्लाह। तो जिसकी वजह से हम लोग अपने चेहरे का भी ध्यान नहीं रखते हैं, बहुत ज़्यादा झाइयाँ पड़ जाती, पिगमेंटेशन हो जाती। तो उसी का मैं आज आप लोगों को उपाय बताने वाली हूँ जो कि होममेड है, क्योंकि बहुत सारे ख़वातीन को ना बाहर निकलने का टाइम नहीं मिलता है, पार्लर जाने का टाइम नहीं मिलता है। बहुत ज़्यादा लेडीज़ ऐसी है ना जो कतराती है पार्लर वगैरह जाने से। तो इस वजह से घर में ही मैं आपको बहुत ही अच्छे एक रेमेडीज़ बताने वाली हूँ जो कि पिगमेंटेशन को बहुत ज़्यादा चुटकियों में गायब कर देगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? इंशाअल्लाह खैरियत से होंगे। तो आज जो है ना प्याज के हवाले से ही मैं आपको बताने वाली हूँ। प्याज जो है ना बहुत ही बेस्ट होता है चेहरे के लिए और इवन आपके हेयर के लिए भी बेस्ट होता है। तो प्याज से रिलेटेड बहुत ज़्यादा वीडियो मेरे चैनल पे अपलोड है, जा कर के चेक कीजिएगा। तो देखिए सबसे पहले हम लोगों को ना हाफ प्याज ले लेना है। जी हाँ, अगर छोटा प्याज है तो आप एक पीस पूरा ले लें और नहीं तो थोड़ा मीडियम साइज़ का है ना तो हाफ ले लें। और इसे ग्रेट करके मैंने ले लिया था क्योंकि वन टाइम मुझे लगाना। और ये याद रखिए ये बिल्कुल भी फ्रेश बना के लगाना है, इसको बना करके बिल्कुल भी रख मत दीजिएगा। इसे फ्रेश फ्रेश बनाए, लगा करके बस इसे हटा दे, क्योंकि इसे रख करके अगर हम लोग इस्तेमाल करेंगे तो इसका कोई भी यूज़ जो है ना हम लोगों को बेनिफिट्स नहीं मिलेगा। तो इस वजह से तो इस तरीके से इसका रस को हम लोगों को ले लेना है। तो प्याज का जो रस है ना, इसका जो जूस है, जस्ट उसे हम लोगों को ले लेना है, उसी का ही इस्तेमाल हम लोग करेंगे। और ये जो प्याज जो बचा है ना, इसे आप कोई भी सालन वगैरह में इसे दे सकते हैं। तो देखिए इस तरीके से मैंने इसका रस निकाल लिया। उसके बाद सेकंड इंग्रेडिएंट्स जो है ना वो है कॉफ़ी। कॉफ़ी ले लेनी है, जो भी आपको कॉफ़ी आपके घर में अवेलेबल है वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। कोई ज़रूरी नहीं है कि कोई ब्रांड का ही लेना है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो इसमें हम लोग जैसे कि प्याज का रस हो गया है, इसमें 2 टेबल स्पून, तो इसमें 1 टेबल स्पून कॉफ़ी ले लीजिएगा, कॉफ़ी पाउडर। इसके बाद देखिए इसे अच्छे से मिक्सअप कर देना है। उसके बाद जो लास्ट इंग्रेडिएंट्स जो है ना, तो ये है एलोवेरा। जी हाँ, एलोवेरा अगर आपके पास में फ्रेश है ना तो वो बहुत बहुत ज़्यादा बेस्ट रहेगा। और अगर फ्रेश नहीं है तो आप एलोवेरा जेल जो मिलता है ना मार्केट में वो भी ले सकते हैं। तो ये एलोवेरा जो मैं थोड़ा सा तोड़ करके इससे ले रही हूँ। तो लेने के बाद ना इसका जो एलोवेरा का जो जेल होता है ना, अंदर में जो जेल होता है, जेल फॉर्म जो होता है ना, बस उसका इस्तेमाल हम लोग करेंगे। तो देखिए इस तरीके से इसके अंदर में एक जेल रहता है, वो बहुत ज़्यादा चेहरे के लिए और ये साथ ही साथ आपके हेयर के लिए भी बहुत ज़्यादा बेनिफिट होता है, बहुत ज़्यादा काम आता है। तो इस वजह से ना ये ज़रूर से ज़रूर इस्तेमाल करें। तो इस तरीके से देखिए इसमें जो जेल होता है ना, वो जेल हम लोगों को ले लेना है इस्तेमाल में।
और चलिए आगे बढ़ती हूँ और वीडियो बताती हूँ कि क्या क्या और इसमें मतलब कि इंग्रेडिएंट्स तो सारे मैंने ऐड कर दिए हैं। अब कैसे इसे इस्तेमाल करूँगी वो मैं आपको बता दूँ। तो देखिए एलोवेरा जेल को इस तरीके से इसमें डाल देना है, निकाल करके इसका जेल। और अगर ये रेमेडीज़ आपको अच्छा लगे ना, प्लीज़ प्लीज़ कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। और अगर अच्छा लगने से लाइक शेयर सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा प्लीज़ फ्रेंड्स। तो देखिए इस तरीके से जेल को निकाल लेने के बाद ना जस्ट इसी एलोवेरा का जो ये लीव है ना, इसी से हम लोग अच्छे से इसे मिक्सअप कर देंगे। अच्छे से मिक्सअप करने के बाद अपने चेहरे पे अच्छे से इसे लगा ले। इसका कम से कम 5 मिनट तक अच्छे से आपको मसाज करना है अपने चेहरे को। जी हाँ, देखिए इस तरीके से लगा दीजिएगा, सारे चेहरे पे आप अपने लगा ले। लगाने के बाद ना इसका कम से कम आपको 5 मिनट तक अच्छे से मसाज कर लेनी है। मसाज करने के बाद ना इसे 15 मिनट के लिए जस्ट ऐसे ही छोड़ दे। छोड़ने के बाद जब आप देखेंगे ना कि ये थोड़ा सा मतलब कि ये जेल है ज़्यादा जल्दी ड्राई नहीं होगा, बट अगर थोड़ा थोड़ा ड्राई होने लगा है तो आप 10 से 15 मिनट तक आप ऐसे ही छोड़ देंगे। और जब अच्छा हल्का हल्का ड्राई होने लगेगा ना तो उसे थोड़ा सा वाटर लेकर के इसे टैप टैप कर लीजिएगा और इसे अच्छे से फिर से 2 से 3 मिनट तक मसाज कर लेना है। करने के बाद टैप वाटर से इसे वॉश कर लीजिएगा। वॉश करने के बाद ना आप देखेंगे, अभी मैं आपको ना लाइव रिज़ल्ट दिखाती हूँ। ये थोड़ा ही देर मैंने रखा था, 15 मिनट मैंने तो बिल्कुल भी नहीं रखा है, हार्डली मैंने 5 मिनट इसे रखा होगा। उसके बाद वॉश करके मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए मेरे हाथ जो है ना बहुत शाइनी हो गए थे, मुझे यकीन भी नहीं हो रहा था मेरा स्किन जो है इतना ज़्यादा शाइनी हो गया है। तो इस वजह से आप लोग भी ऐसे ही कर ले, ये बहुत ही काम की चीज़ है। तो आप लोग भी ऐसा कर ले और ये याद रखिए हफ्ते में कम से कम 4 बार ज़रूर से ज़रूर कर ले। तो आप देखेंगे आपके एक महीने के अंदर ना पिगमेंटेशन अगर आपके है ना या फिर चेहरे पे कोई भी दाग धब्बे है वो बिल्कुल भी गायब होने वाला है। तो कैसा लगा ये रेमेडीज़ प्लीज़ प्लीज़ कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा और लाइक शेयर सब्सक्राइब भी कीजिएगा। तो फिर मिलते हैं इंशाअल्लाह किसी नेक्स्ट टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ। होम या फिर किचन से रिलेटेड भी हो सकता है और चाहे तो ब्यूटी टिप्स भी हो सकता है। तो इंशाअल्लाह आपके खिदमत में लेकर के ज़रूर हाजिर होंगी फिर से इंशाअल्लाह। तो इजाज़त दीजिए, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, take care and bye bye friends. और प्लीज़ दुआ में ज़रूर याद रखिएगा और लाइक शेयर सब्सक्राइब भी कीजिएगा और अपने और अपने फैमिली का ज़रूर से ज़रूर ख्याल रखिएगा। तो फिर मिलते हैं इंशाअल्लाह, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।